दोस्तों Aadhar Card के ऑफिशियल वेबसाइट से बहुत बड़ी अपडेट आ चुकी है दोस्तों कि अब से अपना Aadhar Card का नंबर अपने नाम से बड़े आसानी से पता कर सकते हैं। अगर आपका Aadhar Card खो गया है या फिर आपका Aadhar Card का नंबर मालूम नहीं है तो कैसे आप अपने नाम से अपने Aadhar Card को पता कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं कि आप अपने नाम से Aadhar Card का नंबर कैसे आप पता कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना है। यहाँ पर मैं आपको लाइव प्रूफ बताया। तो दोस्तों शुरू करने से पहले आप लोग से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि जो अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों अपने नाम से Aadhar Card का नंबर कैसे आप निकाल सकते हैं। तो दोस्तों Aadhar Card के नए ऑफिशियल वेबसाइट में आ जाना है। इस वेबसाइट का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो डायरेक्टली आपको इस वेबसाइट में आ जाना है। दोस्तों ये Aadhar Card का नया ऑफिशियल वेबसाइट है, इसमें बहुत सारा फीचर्स ऐड किया गया है और बिल्कुल नया तरीका है जिससे कि आप अपना Aadhar Card का नंबर अपने नाम से बड़े आसानी से पता कर सकते हैं। और दोस्तों माई Aadhar Card का ऑफिशियल वेबसाइट जो भी है, और दोस्तों Aadhar Card का नया ऑफिशियल वेबसाइट में क्या-क्या लॉन्च किया गया है, क्या-क्या सर्विस लाया गया है, तो उसका वीडियो हम प्रॉपर बना चुके हैं। तो उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहां से आप बड़े आसानी से देख सकते हैं। तो दोस्तों जैसे आप वेबसाइट पर आएंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा और यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करना है। जैसे आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको इसी तरह से आपको स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन नज़र आएगा retrieve lost forgotten E I D या यू आई डी. तो दोस्तों इस ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा और यहाँ से आपको दो ऑप्शन मिल जाता है कि आप अपना Aadhar Card का नंबर चाहते हैं या फिर इनरोलमेंट आईडी यानी ई I D प्राप्त करना चाहते हैं, तो कैसे आप फाइंड कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम आधार नंबर निकालना चाहते हैं तो सिंपली से यहाँ पर हम अपना आधार नंबर को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको पूरा फुल नेम टाइप करना है, लेकिन यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि आपके Aadhar Card में जिस प्रकार से आपका नाम है उसी तरह से यहाँ पर आपको फुल नेम टाइप करना है। अगर एक वर्ड भी आप यहाँ गलत फिल कर देंगे तो हो सकता है कि आपका आधार नंबर नहीं निकल आएगा, इसलिए यहाँ पर आपको पूरा प्रॉपर आपको नाम फिल करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर फिल करना है, वही मोबाइल नंबर आपको फिल करना है जिससे कि आपका Aadhar Card में मोबाइल नंबर रजिस्टर हो, या फिर अगर आप मोबाइल नंबर नहीं फिल करेंगे तो यहाँ पर आप अपना ईमेल एड्रेस को भी आप फिल कर सकते हैं। अगर आप अपने Aadhar Card में ईमेल एड्रेस को भी लिंक करवाएं तो उसको भी आप फिल कर सकते हैं, यानी कि दोनों में से किसी एक को फिल करना है। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है। जैसे आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको कैप्चा मिल जाएगा। तो जिस तरह से यहाँ पर कैप्चा दिया हुआ है उसी तरह से यहाँ पर आपको फिल करना है। अगर कैप्चा समझ में नहीं आएगा तो यहाँ से आप रिफ्रेश करके दूसरा कैप्चा प्राप्त कर सकते हैं। तो कैप्चा फिल करने के बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शनें नज़र आएगा, लेकिन यहाँ पर आपको सेंड ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो दोस्तों जैसे सेंड ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके aadhar card में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा उसमें एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको इस ओटीपी को फिल कर देना है। ये छः डिजिट का होता है, इसलिए यहाँ पर आपको ओटीपी फिल कर देना है। दोस्तों ओटीपी फिल करने के बाद यहाँ पर आपको लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे फिर आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पर आपका लिखा हुआ आएगा your U I D is send to your register mobile number. तो दोस्तों मैसेज के माध्यम से आपके aadhar card में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा उसमें आपका आधार नंबर सेंड कर दिया गया है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हम चेक करते हैं कि हमारा आधार नंबर एसएमएस के माध्यम से भेजा है या नहीं भेजा है। तो चलिए यहाँ पर आपको बताते हैं। देख सकते हैं यहाँ पर हमारा मैसेज आ गया है। ये हमने अपने फ्रेंड का आधार नंबर निकाला है, इसलिए हमने इसके मोबाइल में आया था मैसेज, तो इस मैसेज को हमने फ़ोटो क्लिक करके इसमें हम आपको दिखा रहे हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपना aadhar card का नंबर अपने नाम से बड़े आसानी तरीके से निकाल सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ बड़े काफ़ी पसंद आएगा और पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलिए दोस्तों फिर हम एक ऐसे नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।